हरे कृष्णा श्रीमत भगवती गित्या मौली गरुपरे दुत्य अध्य सांख्यजग सुलुक बाईस बांचासी जिन्नानी जथा बिहाय नवानी गुरुणहाती नरो पराणी तथा शरिरानी बिहाय जिन्नानी अन्यानी संजाती नवानी देही बांचासी जिन्नानी जथा बिहाय नवानी गुरुणहाती नरो पराणी तथा शरिरानी बिहाय जिन्नानी अन्यानी संजाती नवानी देही अनुबादरे क्वाजयव चंदी जे शरीर परिवर्तन करे एहां हेवचे का सर्व सिध्धांत सत्य ये पर की केते का आधुनिक वग्यानिक जे उमाने आत्मार अस्तित्तो कथा शिक्वार करंधी नहीं किन्तु तत संगे शंगे खुर्दे रुजे काणसी सक्ति भाहरुची से संबंधरे मध्यकेचे कही परंदी नहीं स tapa नमकु मध्यान ए प्रकार परिवर्तनासी अन्ययक सरीर लाभ हेऊची। एक था पुर्भवत्ति स्लोकरे बनना पराजाईये ची। परमात्मांक कुर्पाजगुं अनु आत्मार अन्ययक सरीर मध्यरे प्रभेश संभवपर हेऊची। जे परी गोटिये बन्धु अन्ययक बन्धुर अभिलास पुर्ण करे ठीक सेई परी परमात्मा अनु आत्मार अभिलास कुँ पुर्ण करंदी। मुंडक उपनिशा तथा सेता सेतार उपनिशा ता आदी बैदिक सास्त्र मने आत्मा ओ परमात्मा कु एक ब्रुखेरे वसितिवा दुईटी पक्खी सैत्य तुलना करा जाई छी पक्खी दुईटी मध्यरु गोटिय पक्खी अणुवात्मा ब्रुखेर फळटी कु चाखुची एबंग अन्य पक्खेटी कृष्ण जेकी तांकर बंधुनकु लख्य करुचन्दी ये दुईटी पक्खी मध्यरु जद्यव सेमाने गुणरे समान तथा पी जने बंधु भौतिक बुर्खेर फळप्रती आशक्त किन्तु अन्य टी के बल तांकर बंधुनकर क्रिया कड़ापकु लख्य करुचन्दी कुरुष्ण जहुचन्ती शाखी पक्खी एबंग अर्जुन जहुचन्ती भक्ख्यन करी पक्खी जद्यव से दुईजण परस्पर बंधु तथा पी जने हुचन्दी प्रभु एबंग अन्य जने हुचन्ती भुरुत्य एही जहुँ संबन्ध ताहको अनुआत्मा भुली जाई थिवारू से गोटिय बुरुख्यरू अन्य बुरुख्यकू स्थान परिवर्तन करुचि अर्थात गोटिय शरीर त्याग करी अन्य शरीर मध्यरे प्रभेश करुचि भौतिक शरीर रूपक ब्रुख्यरे जिपात्मा खुब कठी न संग्राम करूची किन्तु जेत्त वळा अन्य पक्खीकु परम गुरुरुपरे शिक्वार करीने उची अर्थात अर्जुन जेपरी सुत्त परवृत्त करीने ले भूर्तिय पक्खी बा अधस्तन पक्खी संगे संगे समस्त प्रकार दुखरू मुक्त होई जाए उभेक अठा उपनिशद एबंग सेता सेतर उपनिशद एक अथा शिक्वार करीछनती जथा समान वुक्खे पुरूशो निमग्न अनिशयासो चतिमुहियमानह जुष्टांग जदापस्यत्य नियमिसं अस्य महीमा निमिती वीत सोकह सोकह जद्यो दूइटी जांक पक्खी एक वुरुखे र अचनती तथा अभी फळवर्ख्यान कारी पक्खी वुरुखे र फळवर उपोह कारी हिसाबरे सम्पुन रूपे दुख एबंग सोकरे मिहोमान किन्तु जद्य कोण सी प्रकार से पक्खी तांक बंधु पक्खीं को आड़कु मुह फेरांती कारणा बंधु पक्खीं युँ चनती भगवान जे की तांक महात्मे जानी चन्ती ताहले दुख़ भगु थिवा पक्खी संगे संगे समस्त प्रकार दुखरू मुक्तो होई जाये जदी बर्तमान अर्जुन तांकर चिरंतन बंधु कुरुष्णंग परती मुह फेराई चन्ती तांक ठरु भगवत गिता भुझु चन्ती एई परिभावरी कृष्णंग ठरु श्रवण करी से भगवानन कर गुण गुण गौरवगा अथा भुझी समस्त दुखरू मुक्तो होई गले एठारे अर्जुन नंक उपदेश दिया जाव उचिजे से तांक पिताम हो भिष्च्म गुरुडु द्रणंकर शरीर परिवर्तनेरे दुख़ प्रकास करीवा उचित नुहे बरंग जुद्धरे सेमानकर शरीर को विनास करीवा रे आनंद अनुभव करीवा उचित कारण एत्तत द्वरा सेमाने सेमानकर विभिन प्रकार सारीरिक क्रिया प्रतिक्रियारू संगे-संगे मुक्तो होई जीवे जीवे उब्यक्ति धर्म जुद्धेर जीवन पात करे अर्था अत उपजुक्त जुद्ध्यकतर जीवन विश्वर जन करे से शांगे-संगे शारीरिक क्रिया एभग प्रतिक्रियारू मुक्तो होई जाए एभग एक उच्चतर जीवन स्तरक उन्नित होई जाए तेनु अर्जुनंकर दुखर कारण कीछि नहीं, हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, बन्सासी जिन्नानी जथा विहाय, नबानी गुरुणाती नरो परानी, तथा सरिरानी विहाय जिन्नानी, अन्यानी संजाती नबानी देही, एदुत्य अध्याय स्लोक, 22, 22, अनुबाद, जिस प्रकार मानुस्य पुराने बस्त्र को त्याकर नय बस्त धारन करता है, उसी प्रकार आत्मा पुराने तथा ब्यर्थ के सरीर को त्याकर नबिन भौतिक सरीर धारन करता है, तात्परिया, अनुआत्मा द्वरा सरीर परिवर्थन एक सिक्रुत तत्या है, तत्या है, आधुनिक बईज्यानिक तक जो आत्मा के अस्तित पर विश्वास नहीं करते, पर साथ ही हुदे से सक्ति साधन की बाख्या नहीं कर पाते, उन परिवर्थनों को सिक्वार करने के बाद ध्य है, जो बाल्यकाल से कौमार अबस्ता और फिर तरुणा अबस्ता तथा बुर्धा अबस्ता में होते रहते हैं, बुर्धा अबस्ता से एही परिवर्थन दुश्री सरीर में स्तानांतरित हो जाता है, उसकी बाख्या पिछले स्लोक में किया जा चुके है अनु आत्मा का दुस्त्रे सरीर में स्तानांतरन परमात्मा के कृपा से संभब हो पाता है परमात्मा अनु आत्मा की इच्छाओं की पूर्ति इस तरह करते है जिश्प्रकार एक मित्र दुसरे की एच्छापूरती करता है मुंडग तथा सेतासितर उपनिसद में आत्मा तथा परमात्मा की उपमा दो मित्र पक्खियों से दी गई हैं जो की एक ही बुख्य पर बैठे हैं इन में से एक पक्खी अणुआत्मा बुख्य के फल को खा रहा है और दुसरा पक्खी क्रिश्ण आपने मित्र को देख रहा है जद्यपी दोन पक्खी समाने गुनबाले हैं किन्तु इन में से एक भौतिक के फल परम मुहीत है जद्यपी दोन समाने गुनबाले हैं किन्तु इन में एक भौतिक बुख्य के फलों पर मुहीत है किन्तु दुसरा अपने मित्र के कार्जे कड़ाप के साखी मात्र है कुर्श्ण साखी पक्खी है और अर्जुन फल भुक्ता पक्खी यदेपी दोनमित्र सखा है किन्तु फिर भी एक स्वामी है और दुसरा सेबक है। अनु आत्मा दोरा इस सम्मंध की बिश्मुर्ती ही उसके एक बुख्य से दुसरी पर जाने या एक सरीर से दुसरी में जाने का कारण है। जिबात्मा पाकृत सरीरूपी बुख्य पर अत्यधीक संघर्श सिळ है। किन्तु जो ही बहदुस्त्र पक्खी के परमगुरु के रूप में सिक्वार करता है। जिस प्रकार अर्जुन कृष्ण का उपदेश गहन करने के लिए स्वेच्छा से उनकी सरण में जाता है। तेहीं परतंत्र पक्खी तुरंत सारे शोकों से बिमुक्त हो जाता है। मुंडक उपनिशद तथा सेता सेतर उपनिशद समान रूप में उसकी पृष्टी करता है। समान बृख्य पुरुष निमग्न अन्नी साया सोचित्यमुह्यमान जुष्टं जदा पस यन्य न्यमी समस्य मोही माना मीती बित सोकह। अध्यपी दोनों पखी एक ही बृख्य परवाइठे हैं किन्तु फाल खाने वाले पखी बृख्य के फाल को भक्त रूप में चिन्ता तथा विशाद में निर्मम है। निमगन है। जदी किसी तरह वो आपने मित्र भगवान की और उन्मुखों होता है और उनकी महीमा के महीमा को जान लेता है तो बहकस्ट भोगने वाला पकी तुरंत समस्त चिन्ताओं से मुक्त हो जाता है। अब आर्जुन ने आपने मुख आपने सास्वत मित्र कृष्ण की और फेरा है और उनसे भगवत गीता समझ रहा है। उसी प्रकर भग्रिष्ण से स्थ्राबन करके भगवान की परम महीमा के समझ कर सोक से मुक्त हो सकता है। यहां भगवान ने आर्जुन की उपदेश्द्याहे की आपने पिता महत अथा गुरु के देहंतर पर सोक प्रकट ना करे। अपितु उसे इस धर्म जुद्य में उनके सरीर का बद करने में प्रसन होना चाहिए। जिससे बेशाव बिभिन्न सारीरी कारियों के फड़ों से तुरंत मुक्त हो जाए। बलिवेदी पर या धर्म जुद्य में प्राण को औरपन्ट औरपित करने बाला बेक्ती तुरंत सरीरी के पाप से मुक्त हो जाता है और उच्चे लोग का प्राप्त होता है अतह अर्जुन का सोकरना जुक्ति संगत नहीं है। हरे क्रिष्ण वंशाश जिन्नानी जथा विहायो नवानी गुरुणाती नरोपराणी तथा शरीराणी विहाय जिन्नानी अन्यानी संजाती नवानी देही। क्रद्वाराण देशती अमगने शुक्ति समय का प्राप्त करता है विहायि है वी है विए ऐसे विए ब्सक्ति था पड्लाप्त करते है। तो जोड़क पर अटमें पाइशा प्सक्ट प्सवार प्सक्था फ्सवार्ट पाइशा हो भी зак olması अग्याता बिस्वाटा है। विंगेशने सबड़ानिप्स को नियुक्ट इस टारता है। but at the same time cannot explain the source of energy from the heart. have to aspect continuous challenges of body which appear from childhood to boyhood and from boyhood to youth and again from youth to old, from old age, the change is transferred to another body. This had already been explained in a previous verse, 2.13. Transference of the Atomic individual soul to another body is made possible by grace of the Supersoul. The Supersoul fulfill the desire of the Atomic soul as one friend fulfill the desire of another. The Vedas is eating the fruit of the tree. And the other bird, Krishna, simply watching his friend of these two birds. Although they are same in quality, one is captivated by the fruit of the material tree, while the the other is simply witnessing the activities of friend, Krishna is the watching bird. And Arjuna is the eating bird. Although they are friend, one is still the master and the other is the sarvyan. Forgetfulness of this relationship by Atomic soul is the case of one changing his position from one tree to another, or from one body to another. The Jeeva soul is struggling very hard on the tree of the material body. But as soon as he agreed to aspect other bird, as the Supreme Spiritual Master Arjuna agreed to do, by voluntarily surrender unto Krishna for instruction, the subordinate bird immediately became free from all lamentations. Both the Mundak Upanishad 3.1.2 and Satastra Upanishad 4.7 confirm this. Although the two birds are in the same tree, the eating bird is fully engrossed with anxiety. And Moro's senses are the enjoyer of the fruit of the tree, but if same way or other, he turn his face to his friend with the Lord and knows his glories. At one suffering bird became free from all anxieties, Arjuna has now turned his face toward his eternal friend. Krishna and is understanding the Bhagavad Gita from him, and thus hearing from Krishna, he can understand the supreme glories of the Lord and be free from lamentation. Arjuna is advised here with by the Lord not to lament for the bodily change of his old grandfather of his teacher. He should rather be happy to kill their body in the righteous fight so they may be cleanest at once of all. One who lays down his life on the sacrificial altar or in the proper battlefield is at once cleansed of bodily reactions and promoted to a higher status of life. So there was no cause of arjuna's lamentation. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Thank you very much, Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna, Jai Shri Sri Radhaostat. श्वामि वोच्फा जिंहारा राज कि जये गव मिंदस्वामी श्यले गुरुदेप की जया चारट तैन चिकुल कुड़ी वाष्ण भक्त वुस्वारंद की जये बंच्छा कल्प अरु वश्च कृपा सिंध व्या वक्तृत व॥ जै जै श्री राधे स्याम सब को मिले स्तरी ब्रिंदा बंधाम हरे कृष्णा थैंक यू भरी मुच जै श्री राधे हरे कृष्णा